तो वहीं विदेशों में बैठे भारतियों को अपने देश की चिंता है। विदेश में रहे सरदाल जगदेश सिंग की चाहत है कि संसादुनों के अभाव में कोई भी बच्चे की पढ़ाई वन्चित ना रह जाए। दरतल अलवर जिले के ग्रामेड क्षेतर में ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। अलवर के लिवारी गाओ में सिख समाज द्वारा एक ऐसा स्कूल चलाया जा रहा है जहां न सिर्फ सिख समाज बलकी सभी समाज से जुड़े गरीब बच्चों को निशल्क शिक्षा से लेकर सारी सुविधाय दी जा रही है। इन्हें कौपी किताब सहित बैग इत्यादी भी निशल्क दिये जा रहे हैं। इस स्कूल में पढ़ने के लिए दूर दूर से बच्चे यहां पर आ रहे हैं। उन्हें यातायात सुविधा भी प्री में दी जा रहे हैं। लिवारी में बना ये स्कूल किसी नीजी स्कूल से कम नहीं लगता। अलवर के लिवारी गाउं के इस विध्याले का संचालन सिख्खी सिख्या गुरू प्रचार अकेडमी करता है। यूएस में बैठे जगदीश सिंग का मानना है कि नर सेवा ही नारायन सेवा है। समाज और देश के लिए कुछ कर सके। प्रतियोगिता बच्चों में करवाई जाती है। विध्वान लोगों को बुला कर उनका उद्वोधन करवाया जा सके। धार्बिक और सांसकतिक ज्यान के लिए भी समय समय पर कारिक्रम आयोचित किये जाते हैं। खाली में चितरकला और दस्तार प्रतियोगिता करवाई गई थी। इस दोरां गुरुद्वारा बाला साहिब के मुख्य ग्रन थी सुख्विद्दर सिंग। दिली उचन्याले के अड्वोकेट जगमिंदर और अमरीक सिंग ने बच्चों को पुरस्कार ध्यप्रत की। इस स्कूल में जो बच्चे हैं वो सभी धर्म सभी जातके बच्चे हमारे पास पड़ रहे हैं। इसको जो स्पोंसर कर रहे हैं वो गुरू मिलाप और्गनाजेशन अमरीका से हैं जो इस स्कूल को स्पोंसर कर रहे हैं। इन बच्चों के लिए इनको यूनिफॉर्म, बुक्स, नोटबुक, शूज, इनके लिए कनमेंट थारी सुविधाएं संस्ता के तरफ से फ्री ओपोश्ट दी जाते हैं। विदेश में बैठे लोगों का भारत और भारतिय बच्चों के प्रती अपनी जिम्मेदारी समझना काबिले तारीश है। जुगल के शोर, जी मीडिया, अलवर्ट और चले फिलहाल के लिए विशेश में अतना ही लेकिना बने रहे हैं।